गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे water treatment रीडिंग पैसेज और इसके अंदर हमारे पास क्वेश्चन है थ्री फॉर्मेट के अंदर। फर्स्ट तो है true false not given, second है डायग्राम के अकॉर्डिंग हमें चूज़ करना no more than three words, and rest है हमारे फिलिंग द ब्लैंक्स हैं जो नीचे की मेंशन दे रखा है उनमें से ही फिल करना, और लास्ट में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। ओके, तो हम फर्स्ट थ्री क्वेश्चन रीड करते हैं। हमारे पास क्या गिवन है फर्स्ट थ्री रीड क्वेश्चंस के अंदर। फर्स्ट है the reed bed system is a conventional method for water treatment in urban area. ये कन्वेंशनल मेथड है water treatment के लिए, किसमें, अर्बन एरियाज के अंदर। तो, अ, इसके लिए हम ऊपर चलते हैं, कहाँ पर हमारा स्टार्टिंग से रीड करते हैं। स्टार्टिंग में देखो, In recent years, it has been shown that plants more accurately roots play a crucial part in purifying dirty water before it enters sea and rivers. ठीक है, आ, उसके बाद in fifteen century Britain dirty water was purified by passing through the wetlands. Starting lines में गिवन नहीं है, लास्ट में रीड करते हैं। लास्ट में क्या गिवन है, the conventional mechanism of water purification used in big cities. कहाँ यूज होता है, बिग सिटीज में। वेयर, कहाँ पर, वेयर ने बात पलट दिया आगे। There are large volume of water to be purified is inappropriate in rural areas. और वहाँ पर कहाँ दे रखा था, वहाँ दे रखा था बिग सिटीज़ में, ठीक। और यहाँ पर क्या दे रखा है, रूरल एरिया में, ठीक है। तो हमारी स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, फॉल्स। ओके, तो कहाँ पर है इसका आंसर, ये मैंने अंडरलाइन कर दिया। ओके, ये हमारे पास बन जाएगा फर्स्ट का आंसर। और ठीक है, तो फर्स्ट का आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा, फॉल्स। ओके, मैं फर्स्ट का हो जाएगा फॉल्स। सेकंड रीड करते हैं। In the reed roots there is a series of processes that helps break down the pollutants. Pollutants को ब्रेक कर देती है, ऐसी कोई सीरीज है जो उसे ब्रेक कर देती है रीड रूट्स में, हम्म, ठीक है। तो इसके लिए हम ऊपर चलते हैं, उसी से आगे जितना हमने रीड किया था उससे नेक्स्ट हम रीड करते हैं। The common reed has the ability to transfer oxygen from its leaves down through its stems and rhizomes and out via its root system. तो कॉमन रूट की एबिलिटी कहाँ से, ऊपर से नीचे, ऑक्सीजन कहाँ से, लीव से ट्रांसफर होती है, नीचे फिर किसमें जाती है, स्टेम्स और राइजोम्स में, और किसके थ्रू, रूट सिस्टम के through. As a result of this action a very high pollution of microorganism occurs in the root system in zones of aerobic, anoxic and anaerobic condition. As the wastewater moves very slowly through mass of reed roots, these liquid can be successfully treated. The reason why they are so effective because within the bed root sector, natural biological, physical and chemical process interact with one another to de- re, uh, degrade or remove a good range of pollutants. Pollutants, ठीक है, तो क्लियर मेंशन दे रखा है, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू। ठीक है, इस पूरे पैसेज में हमारा ऊपर से लेकर नीचे तक आंसर है। ओके, तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर हमारा पास क्या बन जाएगा, ट्रू। ओके, फर्स्ट तो हमारे पास बन जाएगा फॉल्स, सेकंड बन जाएगा ट्रू। नेक्स्ट रीड करते हैं थर्ड। थर्ड क्वेश्चन हमारे पास क्या है, Escherichia coli is the most difficult bacteria to eliminate. ये बहुत ही डिफ़िकल्ट बैक्टीरिया है जिसको हम एलिमिनेट नहीं कर सकते। ठीक है, उससे आगे हम रीड करते हैं, हम एस इसको एस्चेरिया वर्ड को ढूंढते हैं। देखो थर्ड पैसेज की सेकंड लास्ट लाइन में दे रखा है, they remove excess nutrients from the water as well as the oil and bacteria such as Escherichia coli and Salmonella. ठीक है, However, algae grow freely in summer and die off in winter. They remain foul the bottom of the pool. तो यहाँ पर कहीं पर भी ये नहीं दे रखा कि इसको डिफ़िकल्ट है एलिमिनेट करना, तो वो स्टेटमेंट हमारे पास क्या बन जाएगी, not given. ठीक है, तो इसका थर्ड का आंसर हमारे पास क्या होगा, not given. Okay, अब हमें क्या करना है नेक्स्ट, इस डायग्राम में देखो जहाँ पर भी सिक्सटी सेंटीमीटर गिवन है वहाँ पर हमें रीड करना है। ठीक है, क्योंकि मैं यहाँ पर हाईलाइट कर रखा है कि तीन लेयर्स हैं, उनके उनका गैप क्या है सिक्सटी सेंटीमीटर्स का, और थ्री लेयर्स किस किस चीज़ की वो हमें डिफाइन करना है। ओके, जहाँ पर भी सिक्सटी सेंटीमीटर है वो हम देखते हैं कहाँ पर है हमारा।
देखो यहाँ पर दे रखा है ए वर्टिकल फ्लो डाउनफॉल, ठीक है। Reed bed is a sealed gravel filled trench with reed growing in it. The reed in a downflow system are planted in a bed of 60 centimeter deep. 60 centimeter given है। In vertical flow reed bed, the waste water is applied on the top of reed bed. Waste water ऊपर है, सबसे ऊपर टॉप लेयर्स में, flow down through a rhizomes zone with slug as a substrate. पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा? Slug. Then through a root zone with sand, तब उसके बाद दूसरा क्या हो जाएगा? सैंड एज ए सबस्ट्रेट। ठीक है, पहले में स्लग, दूसरे में सैंड, तीसरा followed by a layer of gravel for drainage. उसके फॉलोड बाय मीन्स उसके बाद में क्या, कौन सी लेयर है? ग्रेवल की। And is collected in and under drainage system of large stones. ठीक है, तो तीन लेयर्स हमारी कौन कौन सी हो गई? पहली हमारी हो गई सैंड की, ठीक है, दूसरी हो गई हमारी स्लग की, और तीसरी हो गई हमारी ग्रेवल की। ठीक है, तो ये तो हमारा फोर्थ का, ये फिफ्थ का और ये सिक्स्थ का, ये तीन आंसर हो जाएँगे। नेक्स्ट हम रीड करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, आ, इस, आ, जो नीचे इन्फॉर्मेशन है ये फिल करना है किसके अंदर। The advantage of downfall system is, downfall system के एडवांटेज बतानी है। नेक्स्ट में हाउएवर, फिर दो उसके ड्रॉबैक है, उसके बाद two advantage of horizontal system are, फिर दो हॉरिजॉन्टल सिस्टम के एडवांटेज बतानी है। In comparison with the downfall system the horizontal system is less effective. यहाँ पर फिल क्या क्या करना है, ए है हमारे पास it requires several beds, second it is easier to construct, third it builds on a gradient, fourth it does not need much attention, E it produces less slug, sixth it is not always working, next it needs deeper beds, next it can deal with more heavily polluted water. ठीक है, तो हम ड्रेन ऊपर देखते हैं डाउनफॉल सिस्टम में क्या क्या है। डाउनफॉल सिस्टम कहाँ से स्टार्ट है, देखो जहाँ पर वर्टिकल फ्लो है लिख रखा है ना, वहाँ से स्टार्ट है। Vertical flow reed bed system is much more effective than horizontal system, यानी वर्टिकल डाउनफॉल वाला मोर इफेक्टिव किसके कंपैरिजन में, हॉरिजॉन्टल फ्लो के रिस्पेक्ट में। Reed beds not only in reducing biochemical oxygen demanded, ये केवल किसको बायोकेमिकल ऑक्सीजन को रिड्यूस नहीं करता, एंड सस्पेंडेड सॉलिड्स और जो लटके हुए सॉलिड्स होते हैं वेस्ट मटेरियल वो level, but also reducing ammonia level and eliminating smell. ये अमोनिया लेवल को रिड्यूस भी करता है और स्मेल को भी एलिमिनेट करता है, यानी रिमूव करता है। Usually considerably smaller than horizontal flow bed, ये इसमें स्मॉलर बेड होते हैं किसके कंपैरिजन में, हॉरिजॉन्टल के। पहली एडवांटेज क्या हो जाएगी स्मॉलर बेड्स की। नेक्स्ट क्या, they are capable of handling much stronger effluent which contain heavy polluted matter and a heavy and a have longer life time value. ये स्ट्रोंगर एफ्लुएंट्स के साथ डील करता है उस जिसके अंदर क्या होते हैं हैवीली पोल्यूटेड मैटर्स, ज़्यादा पोल्यूशन वाले मैटर्स होते हैं और उसका लाइफ टाइम पीरियड क्या है, ज़्यादा है। A vertical reed bed system works more efficiently than a horizontal reed bed system. Vertical reed bed ज़्यादा अच्छे से काम करता है किसके कंपैरिजन में, हॉरिजॉन्टल के। बट it require, अब हॉरिजॉन्टल की क्या हो जाए ये advantage, more management and horizontal की तो मैनेजमेंट वो है एडवांटेज, बट वर्टिकल की डिसएडवांटेज है। It require more management and its reed beds are often operated for a few days then rested. ये लगभग ज़्यादा मैनेजमेंट चाहिए, उसको जल्दी जल्दी ऑपरेट करना पड़ता है। So several beds and a distribution system is needed, ज़्यादा बेड चाहिए और एक इसको मैनेज डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की रिक्वायरमेंट है। तो अब हम देखते हैं, हमने पूरा रीड कर लिया कि इसके अंदर क्या क्या आंसर आ सकते हैं। देखिए एडवांटेज पहला हमने पढ़ा था, पहले एडवांटेज क्या है, it can deal with more heavily polluted water. ठीक है, पहले के अंदर हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा एच। उसके बाद उसकी दो डिसएडवांटेज क्या है, पहली डिसएडवांटेज थी it requires several bed. Second क्या थी हमारे पास, ये हमेशा काम नहीं करता, it it is always not working, और वो है हमारा एफ ऑप्शन में। ठीक है, उसके बाद हमें बताना है दो एडवांटेज हॉरिजॉन्टल की। हॉरिजॉन्टल के एडवांटेज क्या है, पहले उसको बनाना आसान है। ठीक है, तो ये हो जाएगा टेंथ में बी। सेकंड क्या हो जाएगी कि इसको ज़्यादा अटेंशन की ज़रूरत नहीं, क्योंकि अटेंशन की ज़रूरत तो किसको है, वर्टिकल को, हॉरिजॉन्टल को तो है नहीं। तो नेक्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी। ओके, आगे क्या दे रखा है, नेचुरल की दो एडवांटेज बतानी है, तो हम नेचुरल को रीड कर लेते हैं पहले, उसके बाद हम उसके एडवांटेज बता देंगे।
देखो क्या गिवन है, natural way of water purification has many advantage over the conventional mechanism. ज़्यादा एडवांटेज है किसके comparison, conventional mechanism के। Natural way require less expenditure for installation. पहला ये कॉस्ट इफेक्टिव है, मीन्स इस पे पैसे खर्च होते हैं, कम होते हैं, इंस्टॉलेशन, ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस, ठीक है। सेकंड क्या है, besides it look attractive and can improve more surrounding landscape. ये अट्रैक्टिव दिखता है और, अ, आसपास के एनवायरनमेंट को इम्प्रूव कर देता है। Reeds beds are natural habitat found in food plain, water logging and depressions and estuaries. The natural bed system is a biological proved, environmental friendly and visually unobtrusive way of treating vast wastewater and have extra virtue of frequently being better than mechanical wastewater treatment. Okay, last ये हमने दोनों इसके पढ़ लिए। अब हम ऑप्शंस देखते हैं क्या है। ऑप्शंस है हमारे पास लास्ट वाले क्वेश्चन के लिए। फर्स्ट है इट यूज माइक्रो ऑर्गेनिज्म, हमने कहीं पर रीड नहीं किया। Second it involves a low operating cost, हाँ जी ये हमने रीड किया है, ठीक है, तो ये हमारा बी हो जाएगा। नेक्स्ट सी क्या, इट प्रिवेंट फ्लोडिंग्स वन, ये कहीं भी पढ़, ये नहीं दे रखा वहाँ पर। Next it visually good looking, ये दे रखा है, अट्रैक्टिव है यानी कि गुड लुकिंग है। नेक्स्ट क्या है, it can function in all climate, ये भी कहीं पर गिवन नहीं है, तो ये दो ऑप्शन हमारे हो जाएँगे। ओके, ये पैसेज हमारा था जो आज हमने किया, और आई थिंक ये तो बहुत सिंपल पैसेज है IELTS के अकॉर्डिंग, इसमें तो आप फुल बाय फुल मार्क्स ले सकते हैं, ठीक है। ओके, आप इसको रीड कर लेना और ईजिली आपको ये समझ में आ जाएगा। Thanks for watching my video, have a nice day, please subscribe my channel.